Hello dear students, welcome back in my YouTube channel अपनी तो पाट साला में, यहां सब मिलता है, तो बचों, dear students, अब क्लास 10 की, चाप्टर नमबर 3 की, एक सुन्दर सी पोयम, The Ball Pome, तो कोई भी बच्चा होता है, कोई भी बच्ची होती है, जब बच्पन होता है, तो आप चाहे कोई भी खेल खेलते हों, लेकिन उसमें बॉल जरूर आपका भूमी का निभाता, यानि बॉल, 100% आपने बॉल से तो जरूर ही खेला होगा, और फिर बॉल के गुमने का सिलसिला भी देखा होगा, तो इस पोयम से आप बिल्कुल रिलेट कर पाएंगे, एक्दम जुड जाएंगे, कि हमने अपने जीवन मे जब बॉल खोई थी, या बॉल से खेला था, और उसके बाद वो बॉल मेरे से कैसे अलग हो गई, उसको किस प्रकार छुपा कर रखते थे, कितनी उसमें मेमोरीज थी, उसी पर डिपेंड्स है, या एक सुन्दर से स्टोरी, या एक पॉम, पॉम में स्टोरी चुपी होई ह तो आई ये सको स्टार्ट करते हैं बच्चों, और कह रहा है, एक लड़का है, लॉसस अ बॉल जो अपनी गेंड्स खो देता है, या नहीं खरीद सकता, Why then is the boy so upset, फिर लड़का क्यों इतना ज़्यादा अपसेट है, Read the poem to see what the poet thinks has been lost, तो आईए इस poem को पढ़ेंगे, जो poet के द्वारा लिखी गई है, और poem यानि poet John Weirman इसके writer है, तो उन्हों ने जो इस मतलब अपने निगाहों से देखा उस बच्चों को उस feeling के साथ, उस गेंद गुमने से पहले और गेंद गुमने के बाद, उस बच्चे में जो feeling established हुई, तो किस प्रकार उसका feeling change हुआ, उसके बारे में उन्होंने रिप्रेजेंट किया, and what the boys has learned from the experience of lossing something, और उस बच्चे ने उस गेंद के खोने से अपने जीवन में किस प्रकार से सीख सीखी, यही पोयम का में सीर सक है, जॉन वैर्मन ने बहुत खुपसूरत तरीके से इसको लिखा है, बच्चों, आईए इसको समझते हैं, okay, let's start, कह रहा है, what is the boy, what is the boy now who has lost his ball, अब वो लड़का क्या करता, जिसने अपनी गेंद खो दी है, समझ रहे हो, पहली लाइन में उन्होंने राइटर कहते हैं, कि वो लड़का क्या क्या है, या लड़का क्या है, या क्या होगा उसके साथ, या वो क्या करेगा, कुछ भी आप निकाल सकते हैं, जिसकी बॉल गुम गई है, what, what is he to do, अब वो ह क्या करता, I saw it to go, किसको, इन्होंने किसको देखा, इन्होंने बॉल को जाते हुए देखा, किसको, बॉल को जाते हुए देखा, राइटर ने भी ये सारा मामला देखा, कि जो हो रहा था वहाँ पास, एक बच्चा अपने बॉल के साथ खेल रहा था, जिसकी बॉल उससे दूर चली जाती है, तो वो लड़के के बारे में सोचते हैं, कि अब इस लड़के का क्या होगा, अब ये लड़का किस प्रकार से activities करेगा, या क्या इसमें बदलाव आएगा, क्योंकि उन्होंने जाना गाते है, उसको merrily, मतलब बहुत जादा खुसी हो, तो उसी प्रकार से, तो गेंद क्या करते है, उसको describe कि उन्होंने, कि ball जो है तो ऐसे, ऐसे, जम, मतलब कूदते, कूदते, bouncing मतलब उछलते, कूदते, merrily मतलब खुसी-कुसी, down the street, गल्यों से होती हुई, कहां से गलियों से होती हुई and then merrily over merrily मतलब बहुत खुसी से there is in the water there is it in the water बहुत खुसी से जब आखरी में जम्प जम्प करते आती हुए फिर बॉल लप से कहां गिर जाती है पानियों के बीच में गिर जाती है तो यह करें उस बच्चे को देख रहे है राइटर जो बच्चा बॉल से खेल रहा होता है और बॉय के अंदर की फीलिंग रिप्रेजेंट कर रहे है कि उसके हाथ में बॉल होती है और बॉल अचानक उसके हाथ से जाती है और वो merrily अब लड़का भी यू देखता है और राइटर भी देखते है कि वो ball jump करते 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 आप देखेंगे ball 真 stitch गरती है तो वो उसको describe कि इतना चक्या किए है कि बोलें कि वो gain खुसी-्खुसी jump करती है क्योंकि उसका jump है कर gün ken करते है स्ट्रीट गलियों से होते हुई खुब खुशी से जाकर के वहां बगल की नाली में जो पानी भरा होता है वहां जाकर धप से गिर जाती है उसके बाद बच्चों क्या होता है No use to say Oh there are other balls अब उससे ये कहना कि No use to say उससे ये कहना बेकार होगा Oh there are other balls कि तुम दूसरी बॉल भी ले सकते हो An ultimate seeking grief अब लड़के के अंदर देखो क्या कहना यानि राइटर अपने आप से कहते हैं कि अगर मैं इस समय उसको बोलू भी कि लड़का तुम बिल्कुल परिशान मत हो तुम इसकी जगए दूसरी बॉल भी तो हम ले सकते हैं लेकिन लड़के को देख कर कि क्या लगता हुने An ultimate seeking grief Grief मतलब होता है दुख Fix मतलब जम जाना जैसे किसी के मन में दुख का एक sample जम जाना या दुख जम जाना अंदर से जम जाना मतलब रुक जाना या fix हो जाना चिपक जाना तो उस बच्चे के अंदर जब उसकी अभी उस बॉल से खेल रहा था इतना अच्छा उसका relationship बन जाता है गेंद के साथ कि वो बॉल जैसे ही पानी में गिरती है वह दुखी हो जाता है उसके मन में दुख फिक्स हो जाता है as he stand a rigid a trembling a staring down अब क्या होता है वो खड़ा हो जाता है और rigid मतलब होता हार्ड हार्ड मतलब पूरी तरह से कठोर हो जाता है यानि हिलडूल नहीं पाता है और trembling मतलब होता है थर थराना या कापना वह बुरी तरह कापने लग जाता है थर थराने लग जाता है staring मतलब घूरना down माने नीचे वह जहां उसकी बॉल गई होती उसको घूरने लगता है और वह बेहद डर जाता है बेहद उसके अंदर एक डरावनी भावना उत्पन हो जाती क्योंकि उसकी बॉल उसने देखा कि वह दीरे-दीरे कूदती हुई सीधे पानी में चली गई जिसके साथ उसका बड़ा लगा हो था अल इस यंग डेस इंडू दा हारवर वेर इस बॉल बेंट अब उसके पुरानी यादें बच्पन की यादें उस हारवर से जुड़ी हुई मतलब उस जिस पानी पे गिरा या जिस नाली से होते हुए गिरी या बॉल उससे उसकी पुरानी यादे जुड़ी हुई है यंग डेस पुराने दिन ऐसे बॉल से भी कह सकते हैं बच्चों कि कोई बॉल हम खेलते हैं कोई बैट से खेलते हैं तो उससे हमारी पुरानी यादे जुड़ी रहती हैं जब पुरानी कोई पोटोग्राफ देखते हैं या पुरानी कोई चीज देखते हैं अभी हम बॉल की चर्चा कर रहे हैं तो अगर हम पूरानी ball को देखते तो बोलते हैं कि यह पहले हम इसी ball से खेला करते थी इस तरह कि यह ball हुआ करती थी फिर मैं इसमें बहुत छक्के मारा करता था वगेरण वगेरा तो उसी प्रकार वए पानी के harbour जहां पानी पे गिर गे उसमें भी उसकी यादे जुड़ी हुई थी जहाँ वाल उसकी चली गई थी I would not intrude on him a dime another wall is worthless intrude मतलब रोकना तो writer कहते हैं कि मैं उसको पास वो डरा हुआ था उसके रिदय में बहुत दुख ब्याप्त हो गया था लेकिन I would not intrude मैं उसको रोकने नहीं गया या मैं उसे रोकूँगा नहीं क्यों नहीं रोकूँगा a dime another wall is worthless अगर मैं उसको बोलूँगा कि तुम इसकी जगह दूसरी बॉल खरीद सकते हो तो ये बात उसके लिए उस time worth होगी क्या होगी worthless मतलब worth किसी काम की नहीं होगी now अब writer क्या कहते है now his senses first responsibility अब वो कहते हैं कि उसकी senses को ये करना चाहिए इस बच्चे को समझना चाहिए अपनी पहली जिम्मेदारी अब ये कभी आपको ये बताएंगे कि किसी बच्चे की जब कोई चीज खोती है तो उसकी responsibility क्या होती है जिम्मेदारी की इस प्रकार की होती है उस जिम्मेदारी से वो कैसे निपटना चाहिए तो इस पोयम के माध्धम से बहुत अच्छी तरीके से उन्होंने सिखाने का प्रयास किया है तो क्या कहते हैं in a word of possessions in a word of possessions आप इस दुनिया में बहुत सारे लगावाली चीजों से जुड़े हैं ममी, पापा, भाई, बेहन, दादा, दादी बहुत सारी वरस्तों से जुड़े हैं घर से जुड़े रहते हैं आप यहां तक कि किसी-किसी restaurant तक से भी जुड़े जाते हैं तो कह रहे हैं, in a word of possessions लोग संबंधों में जुड़े हुए हैं people will take balls, balls will be lost always लोग भी उसी तरह हैं जिस प्रकार बॉल से आप खेलते, मिलते, दूलते रहते हैं फिर कब वो कूद करके पानी में गिर जाते हैं उसी प्रकार लोग भी हैं आपके साथ जिसके साथ आप बैठते हैं, मिलते हैं, खेलते हैं, उटते हैं, बैठते हैं और वो जीवन में फिर खो जाते हैं, या चले जाते हैं या उनको छुड़ना पड़ता है तो लड़के की पहली responsibility है कि वो समझे कि जीवन में चीजें जब खोती हैं तो उससे किस प्रकार handle करना चाहिए उस दुख से उस पीड़ा से किस प्रकार निकलना चाहिए इसलिए intrude नहीं करते या रोकते नहीं है राइटर उस बच्चे को कुछ भी कहके या कुछ समझाने नहीं जाते बचों सच कहते हैं तो सब को suggestion नहीं देना चाहिए अगर कोई प आप अपनी responsibility टेक करते हैं लेते हैं कि किस प्रकार से उस समस्या से हमें निकलना है तो वो best होगा क्योंकि आपको जिन्दगी में बहुत सारी चीजे खोनी पड़ती हैं हर चीज आपको आसानी से मिलने वाला नहीं है तो खोना पड़ता है तो आप उसके प्रती तयार रहे आपके लिए बहतर होगा और यही राइटर चाहते हैं कि उस बच्चे के अंदर यह quality यह responsibility डबलब्ड हो जाए ताकि वह समझ पाए तो वो कहता है balls will be lost always आदमी ball की तरह हैं जो जीवन में खोते रहते हैं and no one use buy a ball back और कोई भी चीज खोने के बाद वापस नहीं लड़ती जैसे आप जीवन में किसी ब्यक्ति को खो दें किसी चीज को खो दें तो क्या वो दुबारा मिलता है तो उसको आपको समझना पड़ेगा कि I will I cannot be return that items that relationship that possessions वो चीज हम return नहीं कर सकते लोटा नहीं सकते हैं तो उसको आपने मन को समझाना पड़ेगा उस दुख से आगे नि अपनी लाइफ को जीना पड़ेगा तो ऐसे ही and no one buys a ball back उस गेंद को तो कोई नहीं खरी सकता दूसरी ball खरी सकते पर जिसके साथ आपका relationship जुड़ जाते हैं उसको आप दुबारा खरीद नहीं सकते हैं इसलिए वो रूपना नहीं चाहते हैं money is external things money एक बाहरी माध्यम है तो अगर money नहीं होता तो भी तो जिंदगियां चलती थी water system लगता था आप चीजें एक दूसरे को दे करके जैसे मैं आठा चुए था और किसी को चावल चीए था तो चेंज कर लेते थे money तब आया जब लोगों को कह रहा है कि हमको भी आठा च चीज है जो समें चीज उस बच्चे के अंदर बैठ गई है आंतरिक रूप से दुख पीड़ा कस्ट उससे निकलना सबसे जरूरी है He is learning well behind his disparate eyes उसकी आंखों के अंदर जो अंधेरा या दुखी चा गई थी This epistemology epistemology मतलब होता है knowledge knowledge कैसा ज्यान वाला knowledge नहीं चीजों को खोने की जानकारी जब कोई चीज खोती है तो उससे उभरने के लिए या उस knowledge को जो loss की जाती है उस वाले knowledge को हम epistemology कहते हैं How to stand up knowing what every man must one day know and most know many days how to stand up दुनिया में हर व्यक्ति कोई न कोई हर व्यक्ति किसी न किसी को तो छोड़ता है ये खोता है ये खोने और पाने का सिलसिला जीवन भर चलता रहता है तो अगर आपको पता है कि जीवन भर में हमें कुछ न कुछ खोना ही पड़ेगा तो आप उसको understand करें, responsibility लें, जिम्मेदारी लें और उससे निकलना सीखें उस खोने के दुख से, उस खोने के डर से बाहर निकलना सीखें तब ही आप जीवन में survive कर पाएंगे नहीं तो आपकी life उस बच्चे की तरह freeze हो जाएगी, rigid हो जाएगी, hard हो जाएगी और आप निकल नहीं पाएंगे इसलिए writer वहाँ चाहते हैं कि बालक को नहीं रोके ताकि वो अपने कदमों पर खड़ा हो सके और जिंदगी की समस्या से बाहर निकल पाएं तो dear students यह थी एक छोटी सी poem एक beautiful poem जिसके माध्यम से आपको बताया गया कि एक बॉल के साथ किस प्रकार relation बन सकता है और बॉल के साथ साथ आपकी इस प्रकार अपने जिंदगी की चीजों को तो देखो writer में क्या कम्माल की चीज होती है कि नहीं कि वो एक बॉल को लेकर के एक किताब को लेकर के एक नदी को लेकर के जरने को लेकर एक सुन्दर सी लाइव का lesson सिखा देते हैं I hope को आपकी पोयम अच्छी लगी होगी मेरा explanation जैसा लगे आप लोग प्लीज कमेंट किया करें and thank you so much guys for your support